दोस्तों नमस्कार। आज का ये छोटा सा वीडियो आपा लेके आ रहे हैं भाई मंडाना गांव से। सुभाष भाई के घर पे जो पशुधन है आपा वो पशुधन दिखाएंगे। और खूबसूरत सी भैंसे, खूबसूरत सी कटड़ी और भाई को चाव हमेशा रहा है मेलों में पार्टिसिपेट करने का पशुधन लेके, लेकिन फिलहाल मौके पे कोई पशुधन मेले वाला नहीं है। बस ये कटड़ा तो जो ये महम में मेला लगा था इसमें कंपटीशन जीत के आया था। और भैंस भी ये पिछले साल आप डेयरी पे बहुत अच्छा दूध दे रही थी तो आ गई थी, उसके पीछे ये कटड़ा आ गया था। ये जोटी है लाडो की। समीर भाई क्या हाल चाल है?
बढ़िया भाई सुरेंद्र।
ये अपनी कटड़ी लाडो वाली है, है ना?
हाँ, लाडो वाली।
इसका इसका फादर कौन सा था? शायद कोई एच एल डी बी का था।
हाँ, एच एल डी बी।
कौन सा बुल था?
शायद नाम तो याद कौन मेरा उसका, क्या नाम?
सुभाष को तो ध्यान है शायद।
सुभाष, हाँ सुभाष को याद।
एम एक सौ पता नहीं पचास था कि चम्मन था कि चवालीस था, ध्यान नहीं।
हाँ ऐसा ही था।
बाबा पूछ के भी बता देंगे भाई।
हाँ
तो ये उसकी कटड़ी खोल के चलाना। कितनी उम्र होगी इसकी?
इसकी उम्र सुरेंद्र लगभग ढाई साल के लगभग हो गए होगी।
ढाई साल का लगभग। या देखो भाई जोटी, ये देखो भाई, हरियाणा जो है वो मुर्रा की खान किस लिए है। मंडाना गांव में आपको पशुधन दिखा रहे हैं, ये देख लो। ले आ भाई, बहुत ही बढ़िया जोटी देखो कैसी है। भाई के घर से इसकी इसकी माँ दिखा के आता हूं मैं। बैठक में जो है वो फोटो लगी होगी। झज्जर मेले में मेरे ख्याल से दूसरे नंबर पे थी ब्यूटी कंपटीशन में, और वो फोटो लगी है, ये ये लगी हुई मेरे फोन में भी मिल जाएगी ये फोटो, मैं भी साथ ही खड़ा हूं। ये जो पहला मेला लगा था झज्जर शायद, उस दूसरे मेले की फोटो है, ये देखो। और ये था एक और कटड़ी जो घर पे ही रखी थी, ताऊ जी साथ में खड़े हैं। और एक और कटड़ा ये देखो, ये जो ये कटड़ा जो मेले में जो अपना इधर लगा था अपने महम में, ये कटड़ा बीच में है। एक कटड़ा वो देखो, वो जोटी देखो अपने सिंधे और जो अपने मोहाली वाले भाई साहब हैं सरदार जी, उनके पास गई है बहुत तगड़ी तगड़ी जोटियां। ये गांव का पंचायती बुल शेरे हरियाणा देखो, और ताऊ जी भी साथ खड़े हैं। एक कटड़ी वो देखो अपने डेयरी पे थी, वो भी आ, कौन से मेले में लगी थी पता नहीं, कोई सरकारी मेला था करनाल करनूल का, वहां मेला जीती थी। और एक कटड़ी वो खड़ी, सारी जो है ये भैंसे जो है, इधर देखिए सरस्वती का फोटो लगा रखा है। तो सारा जो पशुधन है वो आ, ये सेक्रेटरी साहब ने जो है विशेष सम्मान दिया था। तो ये देखो, तो सारे मेले मालों में जाना, पार्टिसिपेट करना, अच्छा पशुधन रखना वो है। और अपनी अपनी लाडो कै, कै में एक मेला में लगी थी ना शायद?
हाँ एक मेरा
एक मेले में लगी थी भाई और बीस एक किलो दूध घर पे रूटीन में देना ठंडा और वो अपने भाई हैं चमकोर भाई बलाडा से उनके पास गई थी। ये उसकी कटड़ी है फादर इसका एच एल डी बी का उस टाइम पे शायद अपना सीमन सामान आता नहीं था। और ये देख लो कटड़ी कैसी है। बहुत बढ़िया लंबाई, बिल्कुल काली, जेड ब्लैक। तालाब पे जाती हैं, काफ़ी टाइम लगाती है। कितने दिन रह गए भाई इसके?
आज पूरे हो गए सुरेंद्र इसके दिन।
ये भी माँ की तरह करती है क्या बकवास?
हम्म।
आज पूरे हो गए दिन तो ये तो ब्याएगी नहीं अभी पाँच दस दिन तो।
हाँ। पाँच दस दिन पड़े हो गए।
अरे इबका क्या बिन कौन सा बोलता है?
या नवाब
नवाब था? ये।
हाँ शायद नवाब थे बाबू।
अच्छा।
हाँ।
भाई मंडाना में मिलते नहीं, कई बार अपने डेयरी पे भी सिलेंडर नहीं रहता। मैं भी कल जाके स्पेशल धन्ना का सीमन लेके आया जो घर पे भैंस भैंस रखी है, पीछे उसके नवाब की कटड़ी है। ये भैंस मैं बताता हूँ भाई, पिछले साल डेयरी पे लेके आए थे आपा, बाईस किलो, तेईस किलो दूध खुला देती रही और फिर घर पे ज़रूरत थी भैंस की तो घर भेज दी, बढ़िया घी क्या निकलता है इसका एक नंबर। और इस साल ये खराब सी होगी, क्यों सुमेर भाई?
हाँ या कटड़ू कटवाना पड़ गया इसका।
हाँ।
बच्चा मैं मर गया था इसलिए खराब हो गया।
और दूध फिर इस बार कितना देवा है?
दूध मन की मर्ज़ी है दे तो बीस किलो दे दे एक टाइम बारह किलो दे दे एक टाइम आठ किलो दे दे किसी टाइम ग्यारह कर दे शाम में मन करे नौ किलो दे दे एक टाइम बारह भी कर दे मन की मर्ज़ी जा ले।
हाँ। अच्छा टिक्का मार के देती है।
हाँ टीका मार के देती है।
तो भाई देखो, बच्चा पिछले साल तो ये आप तेरे हाथ से ही मिलती थी।
हाँ पिछले साल तो कोसा कार्डू लगा दिया वो लगा लेती थी।
अच्छा इस इस बार गड़बड़ कर रही है।
हाँ इस हाँ इस बार गड़बड़ करी
तो ये देखो भाई, किसी टाइम बारह किलो दूध भी दे देती है, किसी टाइम भाई आठ पे भी रह जाती है। और मन की मर्ज़ी सी आई, ये भैंस अपने पास आई थी एक व्यापारी भाई से, और ये दादरी की साइड से भैंस आई थी। मैंने जब इसकी वीडियो डाली डेयरी फार्म पे खड़ी की, तब जिस भाई से आई थी उसने कहा कि भाई मेरे घर पे भी मान के चलो बीस इक्कीस किलो दूध नॉर्मल डाइट पे सात आठ किलो दाने पे देती रहती थी। और ये कटड़ा जो है ये इसी भैंस का है। और ये कटड़ा जो है ऊन गाँव से कोई पच्चीस किलो दूध वाली भैंस का कटड़ा उधर दादरी साइड में मेरे दिमाग से है ना वो गाँव का नाम निकल रहा है। तो ऊन गाँव से जो कटड़ा पंचायती बुल छोड़ा था उसका ये बेटा है। ये पंचायती बुल से क्या भी हुई थी। और कटड़े की उम्र कितनी होगी लगभग मेरा पता हूँ?
साढ़े चौदह महीने।
साढ़े चौदह महीने का हो गया भाई, देख लो। इसकी कोई वीडियो भी निकल जाएगी। साढ़े चौदह महीने का कटड़ा हो गया। और बाप इसका पच्चीस किलो वाली भैंस का पंचायती बुल। इसके टेस्ट वेस्ट कराने बाकी हैं। अगर किसी डेयरी वाले साथी को ऐसा साथी हो जो पाले या बढ़िया सेवा करे तो उसको आप दे भी देंगे, नहीं तो ये कटड़ा आप पसंद कर रखा है सीमन बैंक पे ले जाने के लिए। कोशिश तो वही है, बाकी अभी साइड साइड बन रहे हैं तो हो सकता है कोई दो पैसे अच्छे देगा तो उसको आप दे भी देंगे कटड़ा। बोलो ना भाई इसको भी इधर।
अब तो दूध निकाल लिया भैंस का शायद, है ना?
दूध निकाल।
मैं लेट हो गया। ये देखो भाई, बिल्कुल साफ सुथरा कटड़ा है। तो भाई ये पशुधन है, सुभाष भाई के घर रखे हैं। और भैंस स्पेशल आप इसलिए रखी थी कि, कि दूध की बहुत अच्छी थी। कटड़ा आपा दे देंगे, लेकिन कोई भाई ऐसा ले जाए जो साल दो साल इसको पाल ले, अपने अपने डेयरी की डिजीज फ्री भैंसों को गाभिन करा ले, तो आप दोबारा सीमन बैंक के लिए भी ले लेंगे, नहीं तो सीधा ही लेके चले जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। बस एक और सींग टूट, टूट, जिसका सींग टूटा हुआ है कटड़ी का, वो अगर कोई भाई ले लेता है तो ये आप डेयरी में भी रख लेंगे। इस टाइप से आप सलाह कर रखी है, लेकिन कोई भाई को पसंद आएगा तो दे भी देंगे, क्योंकि कटड़े वटड़े निकल ही जाते हैं बढ़िया किसी ना किसी भैंस के। तो ये पशुधन है भाई घर पे। कैसा लगा आप कमेंट्स करके बताना। और ये देखो हरियाणा एक नंबर पे मुर्रा में किस लिए है, वो ये कारण है। इन भैंसों की क्वालिटी देख लो, कलर देख लो, सेवा देख लो। मेरे ख्याल से सारे घरों में तो नहीं होती होगी, आज वीडियो के चक्कर में तेल वेल लगा रखा होगा, लेकिन काला रंग तो नेचुरल है इनका, क्योंकि तालाब पे जाती हैं सुबह शाम दोनों टाइम। और नसें देखो शरीर पे कैसे चमक रही हैं भैंस के, ये देखो बिल्कुल पतली चमड़ी की है, ब्रीडिंग लायक कटड़ा है। कोई भाई दो पैसे अच्छे देगा तो देंगे भाई, ऐसे नहीं है कि ऐसे ही पकड़ा देंगे, सीधी साफ सुथरी सी बात है। अच्छी ब्लड लाइन का कटड़ा है, अच्छे पैसे देगा कोई भाई तो जरूर दे देंगे। झोटी बेचनी नहीं है ना भैंस बेचनी है। राम राम सभी को।